सबी विद्यार्तियों को दस्वी कक्षा में फिर से स्वागत करती हूँ जैसे कि हमने कल देखा था कि गिल्लू इस पाट के लेखिका का पर्चे और इस पाट के छोटे से भाको तो इस पाट के लेखिका है महादेवी वर्मा जी मैंने आपको बताया था कि आपको एक अंक का प्रश्णी है भी आ सकता है कि गिल्लू इस पाट के लेखक कौन है या तो अनरूपता में आ सकता है या तो ये कंक के प्रश्न में आ सकता है तो गिल्लू इस पाट के लेकी का है महादेवी वर्माजी और अनुरूपता में ये भी आ सकता है कि गिल्लू यहाँ क्या है जैसे कि कश्मीरी सेव कहानी है तो गिल्लू क्या है यहाँ पूचा जाएगा तो गिल्लू यहाँ क्या है रेखा चितर है तो यहाँ पर महादेवी वर्मा जी पशू पक्षियों के सभाव को और मनुष्य पशू पक्षियों के उपर जैसे की स्नेह प्यार से रहते हैं उसके बारे में इस पार्ट में बताया है तो हमने महादेवी वर्मा जी का परचे कल के जो कक्षा था उसमें देखे थे तो महादेवी वर्मा जी का जनन 24 मार्च 1907 को फारुकाबाद में हुआ था इनके पिता जी का नाम है गोविंद वर्मा और माता का नाम है हेमरानी महादेवी वर्मा जी के माता पिता का नाम लिखिये यह भी प्रश्न आपको आ सकता है और इनका जनन भी आपको पूचेंगे इसलिए यह और एक बार में आपको बता रहे हूँ इनका जन्म 24 मार्च 1907 को फारुकबाद में हुआ यह भी प्रश्न आपको एक अंक के लिए पूचा जाएगा या तो अनुरूपत में या तो एक अंक के प्रश्न में फिर महादेवी वर्मा जी गद्य और पद्य दोनों की रचना की है इसलिए इनको विश्वस्थर की कव कवियत्री भी कहा जाता है महादेवी वर्मा जी गद्य और पद्य की रचना की है जैसे कि हम गद्य की रचना की है तो इनको लेखी का कहते हैं और पद्य की रचना के तो हम कवियत्री कहते हैं तो यह विश्वस्थर की कवियत्री है और महादेवी वर्मा जी को आदूनिक मीरा भी कहा जाता है महादेवी वर्मा जी को हमारे आदूनिक मीरा भी कहते हैं तो यहाँ पर आपको तीन अंक या दो अंक के लिए यह भी प्रशन आता है कि महादेवी वर्मा जी के प्रमुक रचनाएं लिखे तो महादेवी वर्मा जी कडियां और यामा आप तीन से चार प्रमुक रचनाई लिखे अगर दो अंक का प्रश्ण आया तो और एक अंक का प्रश्ण पुछा तो आप सिर्फ दो रचनाई लिख सकते हैं तो यहाँ पर दीप शिका नीरज निहार अतित के चलचित्र मेरा परिवार श्रूंकला की कडि संध्यागित और यामा इतने सारे जो रचनाई इसमें तीन से चार रचनाई आप याद रखिये यह तो आपके परिक्ष को बहत महत्वपूर्ण प्रश्ण है फिर महादेवी वर्मा जी को मिले हुए पुरसकार जैसे कि मैंने कल बताया था महादेवी वर्मा जी को सेक्से के लिए इनको ज्ञानपीट पुरसकार मिला है इनका जो यामा इहा रचनाई है इहा कृति फैले इनको ज्ञानपीट पुरसकार मिला है तो एहा था लेखक परिच्चे आत्मिय विद्यार्थिकंडए नाव निन्ने दूसा पाठन और गिल्लूeg निन्ने निमगे हेलिद सन्न जीवी आलीले बग्गे तम्म एन जीवनोल गाद घटने अनन इल्ली नमगे इपाटद मुखांतर हेले कोटार इपाटद आशय महादेवी वर्माज्य वर एन हेलेर पांदर पशुपक्षी गळ सोबाव हेगी रुत्ते पशुपक्षी गोल जोत्ते नमगे सन्नेह बांदवय प्रीती हेगी रुत्ते अन्नो दर बग्गे नावा इलेन माड़ते होंदर नोड तेवी अदु किल्ली महादेवी वर्माज्य वर एन हेले दिर पांदर आशे एनन नमगे हेलेर नोडरी वन्दु प्रानि यत्व पक्षी गळ नन भालाष्ट हक्चि कोन्डर यस्ट नमगे अदुन बिडवेक अदर नू अक्तेत्य यत्व अदुन बिट नाव एल्ल्यू होगांगिल आधर केलो ब्रेन माड़तर अश्टोंद पशु पक्षी इरल्ली अथ्व यावो प्रानिगळ इरल्ली अधर इन्द दूर इरतर मनुष्यन सबावा वंद इरांगिल आधर महादेवी वर्माजी तम्म जीवन उडग पशु पक्षी मेले प्रानिगळ मेले भाळश्ट एन इदर अंदर स्नेह दिन्द इदरू प्रीति इन्द इदरू अधर वंद इल्ली नमके एन हेडिदर अंदर इपाटद मुखांतर हेडिदर इल्ली महादेवी वर्माजी आवर निन्ने एन नोडिद्धू नवा लेखक पर्चेन नोडिद्वी महादेवी वर्माजी अवरू गिल्लू पाटद एन दरू लेखक करदर ना इन्नोंचल्ला याख हेडातेद नी हेडोद याख इन्नोंचल्ला हेडाते नंदर निम्म SSLC प्रमुक गट्टाईली वन मार्क सोधरू निम्मुगा परसेंट इस डाउन आक्तेद अधुका एन माडरी पांदर महादेवी वर्माजी याँ पाटद लेखकरांत केळबोदू अत्वा गिल्लू यी पाटद लेखकरू यार अंत केळबोदू अत्वा निन्ने निम्गेडि निनान कश्मीरी से बिदोंद एन इतन्तेंदर कति एत्ती अधे रिती अनुरूप तवलग गिल्लू केळी डेश माड़ भोदू यी येन इतन्तेंदर रेकाचित्र एत्ती अत्वा गिल्लू रेकाचित्र केळी कश्मीरी सेब डेश अंत केळबोदू अधकागी एन माडरी पांदर महादेवी वर्माजी यावर जननन महादेवी वर्माजी यावर तंदे ताय हैसरू महादेवी वर्माजी यावर प्रम्मुक रचनेगलू महादेवी वर्माजी यावर मरन इवनेल्ला इन माडरंदर नेन पिटकोरी इले नेत्पांदर महादेवी वर्माजी यावर जननन इप्पत नाकु मार्च हत्तोंबत नूर योळर अल्ली फारुका बाधुळग इवर देन आयत्तु जनन आयत्तु बालष्ट लेखकरू बालष्ट कवीगोड दर्रू अधकागी नमगा लेखकर जनन आमिले वर कृतिगोड वीटु नेनन पिटकोड़ भड़ाश्ट कष्टाक्टाथी आधरू सोल्पसोल्प मट्टिगे येन माढ़र अंधर ओत्ता इर्री अधनन येन माढ़र अंधर नेनन पिटकोड़ू इल्ली महदेवी वर्माजी येवर युर जननना इतो, युर तंदे हैसरू ना निने दूसा हैले निमगे गोविन्दा प्रसाद वर्मा ताय हैसरू हेमरानी महदेवी वर्माजी येवर तंध हैसरू, गोविंद प्रसाद वर्मा अगु उए वर ताइ हैसरे न sulphandr. हेम रानी अधन्यु निम्मु प्रशनेली केवप दू. महदेवी वर्माजी येवर तंधाइ हैसरू. गोविंद वर्मा ताइ हैम रानी. अधे रिती महादेवी वर्माजी अवरगी नमा विश्वस्तर दन कवियत्र अंत करितेवी अधक कगी महादेवी वर्माज्य वर्गी विश्वस्तरद वबर कवियत्री अन्थेल कूड़ना विल्ली है तेवी आ मिले महादेवी अवर आधुनिक मीरा अंत्तु एन मार्क्स गिल्ली करीतारा महादेवी अवर्गी आधुनिक मीरा अंत करीतारू आमेले महादेवी वर्माजी के प्रमूक रचना ये लिख्या ईरडव मार्कस हत्वो वन मार्कस गिल्ली केवदू महदेवी Voll्माजी ऐवर प्रमुक रचन Smalo नुटरी महदेवी Voll्मावर प्रमुक रचन Smoto मेरा परिवार संद्यागीत शुरुणक लखी कडिया अमेले मत निरजा निहार यामा इवएड मित्तु दोरुपिन दोर इनलों 3 नाक प्रमुक रचन Smoto अधे रिती महदेवी वर्माजी अवर निदन हेले निमगे सेप्टमबर येश्टंद रहा हत्तों बत्नूर 97 अल्ली इवर निदन वायत्तु आमेली यूरिगी संद पुरस्कारगळु यावंतनु क्या बोदु यूरिगी संद पुरस्कारगळु सेक्सेरिया मंगल यूरिगे नगेत पांद्र द्न्यान पीट प्रशस्ती शिक्यती नुडरी या किस कृती केले महदेवी वर्माजी को द्न्यान पीट पुरस्कार मिला यहाँ प्रश्ण भी आपको आसकता है याव पुरती गागे तो याव अरचने गागी महदेवी वर्माजी यूरिगे द्न्यान पीट प्रिशस्ती सिक्की तोंत केल बोधु इल्ली यामा कृतिगागी द्न्यान पीट पुरस्कार शिक्केत इद एन एत्पान्दर लेखका पर्चाय एत्ती इदर नंतर नाव नीने पाटा नोडि द्यू सोल्पमाटिगे एन अंदर महदेवी वर्माज्य वर एन मड़ाती द्रपान्दर तम्म रूम वळगी इंद वरर्ग बंद एनो वन विच्चार मड़कों नित्ति द्रू आली एरेड कागी कोड़ एन मड़ाती द्रू तम्-तम् नोडि महदेवी वर्माज्य वर एन विच्चार मड़ा कत्र अंदर कागी कोड़ी इकागी नू भाळश्टे नेत्पान्दर विचीत्र पक्षियत्य अंद थेडर या कंदर एक बार सम्मानि थे एक बार आउमानि थे एक बार आती सम्मानि थे और एक बार आती आउमानि विचार मड़ वन्सला सम्मान माड़तेवी वन्सला आउमान माड़तेवी वन्सला आत्ती सम्मान माड़तेवी वन्सला आत्ती एन माड़तेवी आउमान माड़तेवी आप दुक्कागी महदेवी वर्माज्येवर एन अन्त हेवत रंदर विचार माड़तर विचार माड़तर बंदित्र विच्छकांगी नम्होंद एनाधर परकोल बढलुар कासाचennen अधर찌नारों जुची घुनार के जुच्चेलें किसमेर गीम्वें किसमेरा खेट चाहनार्य तरहा किसमारे में औ congratulate कव्व्वे के रूप मे खागी रूपढ गें माड़ता रूदर बंद नम इन आधरू पड़कोंड ओक्तर निमगागल हेलाना नम एन आधरू हब इर ली अत्व यह नदरू हुन्निवी इरली मनयागा नम एन मड़ते हैं उन्दर यारे बंद नम हिरे अरती इंद उक्तर अरंता फर्स्ट माड़ी दड़िगी नीमदी वर्रक इटीर तेवे अध बंद एन मड़ते तेंदर कागी नतींद होकते ते अधर रिती इल्ली महादेवी वर्माजी नू विचार माड़ाती दरू यहाँ पर हमने कल देखा है कि महादेवी वर्माजी अचानक बहरा कर सोचने लगे कि यह कवादेवी वर्माजी सोचने लगे फिर यह भी सोचने लगे कि हमारे जो बुजुर्ग है ये पित्रुपक्ष के रूप में हमसे कुछ लेना हो तो गरूर के रूप में आ सकते थे या हांस के रूप में आ सकते थे या मयूर के रूप में आते थे लेकिन हमसे कुछ नेले के लिए ये कववे के रूप में ही अवतिर्न होते हैं ऐसा सोच लगे और मादेवर्मा जी यहां भी सोचने लगे कि यहां एक कववा एक विचित्र पक्षी है यहां सोचने लगे फिर उन्होंने सोचते सोचते उनके सोच में एक बांदा आ पड़ी क्यूंकि गंबले से दीवार की संधी में छिपे एक छोटे से जियों पर दृष्टी पड़ी कवा एक द है तो इनके सोच में अचानक एक बांदा सा आ पड़ी क्यूंकि गंबले और दीवार की संधी में छिपे एक छोटे से जीव पर इनकी दुविश्टी पढ़ गई इंकी दुविश्टी एक छोटे से जीव पर पड़ी और निकट जा कर देखा फिर इनों ने निकट जा कर उस छोटे से जीव को देखा तो वहां एक गिलारी का छोटा सा बच्चा तो वहां एक गिलरी का छोटा सा बच्चा गिरा हुआ था जो संभवता गोसले से गिर पड़ा और अब कव्वे जिसमें सुला बहार खोज रहेते जो संभवता से एक उपर के घोसले से गिर पड़ा था जब हम गोसला किसे कहते हैं वहां पर पक्षियां अपना घर बनाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं गोसला कहते हैं पक्षिगल गूडू नौ कन्नेड लोग एन अंते होंदर वंद गूड अंते वा गूड लोगी इनद वम्मे अधर जारी केड़क बिन्त अधे रिती इल्ली महादेवयर मजी एन है तर पांदर यूर एनो वंद विचार मड़ाते दुरू आ विचारनन निलिशिर याकंदर अवर अलि वंद गूड निंद वंद सन्न जीवा केड़क बित्त पेड़क बित्त बालस्ट एन आगित्त अंदर पेट्ट आइत्त अदु गमला अंदर एन अंतेव नव पोट अंतेव नोडरी हूईरू यहला हच्चिरते हूदान यत्व कुंड अंतेव अलि एन अगित्त पांदर आवन संद्री वळग गोडी मता पोट संद्री वळग अपक्ष एन आइत्त अडिल बित्त बित्त कुले इवर अधर सम्मीत है और आप कव्वे जिसमें सुलब अहार खोज रहेते उस जीव गोसले से नीचे गिर पड़ा था और कव्वे उहां पर उसमें सुलब अहार कर रहेते जब वो घाय लोकर नीचे पड़ा तो कव्वोंको अच्छा हुआ कव्वोंको अहार मिल गया और कव्वे आकर वहां पर अहार खोज रहेते हैं अहार धूड रहेते नुड़ी अधुद कुले कागी गोली सुलबोवा गी वन्द हार शिक बिटतु धूड़ना इलेन मड़ाति तरह हुडकेड नै कोज न दूड़ना यह दोनो पर्यायवाची शब्धें काक दव की चोंचों के दो घाव से लगू प्राण के लिए बहुत थे अतव निश्चेश्टा से गमले से चिपक पड़ा था दो काक दव चोंचों से घाव उस लगू प्राण के लिए बहुत थे दो कवों ने उसे घाव कर रहे थे तो उस जीवी को यह बहुत बड़ा हो गया था और निश्चेश्टा से वह क्या कर रहा था गमले में चिपक पड़ा था जब आपे एक गमलाता फूलों का उसे चिपक पड़ा था देन अगीत अंदर हूदा निकड़े यह नत पांदर भाड़स्टा खुद इतो होगी अधक नूँ अगीतों अधक यड़क होगी अधक हूदा निक अंटी खुद बिढ़ता सब ने कहा कववे की चोंचों का घाव लगाने के बाद यहां बच नहीं सकता अता है इसे एसे ही रहने दिया जये लेकिन वहां सब आसपास लोग थे तो होग कहने लगे की कववों के घाव से जब कववे उस पर घाव कर रहते तो यहां बच नहीं सकता इसे एसे ही छोड जाई नोड़ेल येन मड़ाती दंदर येल्लारू येन हळाती दंदर भलष्ट कागी गोड़त कुक्क्यावा उड़ेल इदन हंगा बिट बिड़ुनु एन आक्तत आक्तत अंतली अल्ली सुत्मुत नित्तावर येल्लारू हेलिदर परंतु मन नहीं माना उसे होले से उटा कर अपने कमरे में लाई फिर रुई से रक्त पोचकर घाओं पर पेंसिलिम का मरहम लगाया कई घंटे के उपचार के उपरांत उसके मुँ में एक बूंद पानी टपकाया जासका तीसरे दिन वह इतना अच्चा और अश्वास्त हो गया कि मेरी उंगली अपने दो नहने पंजों से पकड़ कर नीली कांच के मोतियों जैसे आकों से इधर उधर देखने लगा लोग जहाँ पर वहाँ पर रुके वह थे वह सब कहने लगे कि यहाँ अभी बच नहीं सकता इसे इसे ही छोड़ा जाए लेकिन यहाँ पर महादेवी वर्मा जी बता रहे हैं परन्तु मेरा मन उसे नहीं माना और होले से उसे उटा कर मैं अपने कम्रे में लाई यहाँ पर महादेवी वर्मा जी कह रहे हैं कि लोग कहने लगे उसे वैसे ही छोड़ा दिया जाए लेकिन मेरा मन उसे नहीं माना लेकिन महादेवी वर्मा जी का जो मन कह रहा था कि उसे उठाकर ले आऊं तो उन्होंने उसे जाकर उठाकर हुले से अपने कमरे में लेकर आए फिर रुई से रक्त पोच कर घाओं पर पेंसिलिन का मरहम लगाया फिर मादेवी वर्मा जी ने एक छोटा सा रुई लेकर रुई से उस गिलहरी का रक्त सब पोच कर फिर साफ करकर उसके उपर पेंसिलिन का मरहम लगाया कई घंटों के उपचार के उपरांत उसके मुँ में एक बुंद पानी टपकाया जा सका फिर मादेवर्मा जी कहते हैं कि कई घंटे के बाद उपचार के बाद मैंने उस गिलहरी के मुँ में एक दो पानी के बुंदे टपकाया तीसरे दिन वह इतना अच्चा और अस्वस्थ हो गया कि मेरी उंगलिया अपने नहने पंजों से पकड़ कर नीली जैसे कांच जैसे मोतियों के आखों से वह इधर उधर देखने लगा फिर मादे वर्मज केते हैं कि मेरा मन नहीं माना मैंने उस छोटे से जीव को उटा कर अपने कमरे तक ले आई फिर एक छोटे से रुई लेकर उसके गिलहरी का रक्त पोच कर उसके उपर पेंसिलिन का मरम लगाया फिर एक घंटे के उपचार के उपरांत मैंने उस गिलहरी के मुह में एक दो बुंद पानी के बुंदों को टपकाया तो तीसरे दिन मानो वह इतना अच्छा हो गया था कि अपने कांट नीली से कांच आखों से वह इधर उधर देखने लगा फिर मादेवी वर्माजी कहते हैं कि मैंने उसे उटा कर अपने कमरे में लेका कर एक रुई लेकर उस रुई से उसका रक्त सभी पोंच कर उसके उपर पेंसिलिन का मरम लगाया फिर एक घंटे के उपरांत मैंने उसके मुह में एक दो पानी के बुंदे टपकाई तो वह मानों इतना अच्छा हो गया कि अपने छोटे से नीली से आकों से इधर उदर देखने लगानोंडरी महदेव अर्माजी एन हेतर अंदर यवागद केडर बित्तु तन गूड इन्द कागी कोड़ एन माड़ अधु कुक्किर जन्र एन हेतर अधुन एपसाफोप बेडरी अल्ले बिट्र बिट्र इन्ने अधुड़यांगिलां थेडर आदर महदेव अर्माजी एवर मनस iron आगलिल पा उपकोलली लआ वर मनस केली लआ वर एन माड़ितर अधुन होगी तुगोंड बंदर तुगोंड मन्याक्त अंद तम रूमोळग, तुगोंड बंदरू, तुगोंड बंद रुई, यहां पर रुई काहा है, नोडरी नावे नंते वंदर, अल्ल यंतेर नोडरी, डॉक्टर इंजेक्शन मडर, अधरले वरस्तार नोडरी, आलली, आ वाइट कलर आली, इनका मरम, पेंसीली नंद वंद अउशदी अन्न, हच्चिर, हच्ची, वन घंटे आद कुले, एन उप्चार आगितला, अधर आद नंतर, वन यरेड, मूर, हनी, नीर अन्न, अधर बायाग, हाकिर, आमेले, मूर्ने दूस, अधिश्ट, रीकवर आएटला, अध एन आगि सन्नु सन्नु तन्न, कन्न हेंगित्दू, गाजी नु नीली, कन्नी नंताव खांचाती दू, गाज हेंगित्दे एतन वोडरी, काच अधर नंग, अधर अकड़े, इकड़े, नोड़ाक, शुरू माण, तवाग, महादेवी वर्माजी, हैतार, एन पांद भाळश्टेन, अधर रीकवर आयतान थेतार, इली, नोड़े, महादेवी वर्माजी, और मनस वाप लिला, और करकोंड बंदू, अधर नेल, क्लीन मड़िदू, नंतर निमुग वन देन कोशन बरभो दंदू, महादेवी वर्माजी, महादेवी वर्माजी, गिल्लू को ख्या लगाया है, अपर बताया गया है, और बार-बार यह प्रश्न परिक्षमें आ चुका है, तो महादेवी वर्माजी ने पेंसिलिन का मरहम लगाया, फिर महादेवी वर्माजी, पेंसिलिन का मरहम लगाकर, एक घंटे के बाद, अधर बाया गेन मड़ अंदू, नीर न बिटरू, आमेल अधर यह नायतांदर, मूर्ने दूस, इष्टर रीकवर आयतला, एन अंदर, तन्नू, कन्निनिंद, अकड़े इकड़े, नोडा कतित तन्थेवतर, महादेवी वर्माजी, तम्म अनुभवगळा अनना इल्लि, एन मड़े रंदर, नीम्मू मूंद, इट्टारू, महादे चंचल चंकीले आखे सबको विस्मित करने लगी, नोड़, तीन-चार मास नोड़ी, इले नायतंदर, एरड मूर, वार, आद कुडले, अधर देन हैतर, महादे वर्माजी, स्निक्द रोए, महादे वर्माजी कहते हैं कि उसकी रोएं, जो उसके उपर छोटे-छोटे से ब समित करने लगा, नोड़, केल वन, दूस, आद नंतर, अधर मेलें सन्न, कूदले दूल, आ कूदले लेल्ल, एन अधर हेच्स बेळदू, आमेले अतर द बाल इतल, आद एन आयतंदर, भालाष्ट वळे दागी, नित इत, भालाष्ट एन आगी तंदर, वळे थर द नंतर रेन आइतंदर, माधे वर माजी एन अतर पांदर, चंचल चमकील, आके अधरु कन हेंगी दूनर, भालाष्ट चंचल इदू, बालाष्ट होल्पी इन्द कूडाती दू, इदने यल्ला आतो गोंड, आळिले लेन मड़तंदर, यल्लार को अट्रेक्शन मड़ा कतित सब को क्या करने लगे? विसमित करने लगे, अश्चर्याद रू बालाष्ट विसमित आधर, यहां था आज के इस कक्षा का पाठ, तो हम अगले कक्षा में इसके आगे का भाग देखेंगे, उससे पहले में आपको इहां बताना चाऊंगी, कि आप इस part का लेखक पर चे लिखिए फिर उसके बाद जो शब्दार्त आते हैं जैसे कि मैंने part में part पड़ाते समय ही बोलते आती हूं वही आपके पुस्तक के पीछे दिये गए हैं उस शब्दार्त को लिखिए फिर उसके बाद आप क्या किजिए जो applied questions है जो part के बीच में आते हैं उस पांच प्रशन को आप लिखे चाहे हो लेखक परचे में के हो या part में के हो मैंने जैसे कि कल बताया है बहुत सारे लेखक परचे में ही प्रशन आते हैं उसके बाद यहाँ पर यहाँ भी आ सकता है कि महादेवी वर्माजी या गिल्लू इस part के लेखी का कोन है महादेवी वर्माजी फिर महादेवी वर्माजी का जनन उनके माता पिता का नाम उनके रचन है उसके बाद जो part के हैं वह प्रशन भी आप लिख सकते हैं जैसे कि मै महादेवी वर्माजी किस पक्षी के बारे में सोच कर विचित्र पक्षी कह रहें थी तो यहां पर कववा है तो और एक प्रशन भी आ सकता है कि कववा कैसा पक्षी है कववा एक बार आउमानित है एक बार सम्मानित है एक बार अत्ती आउमानित है तो एक बार अत्ती सम्मा फिर उसके बाद महादेवी वर्मा जी के विवेचन में अचानक बांदा क्यूं आई तो आप लिकिए कि क्यूंकि एक दिवार की संदी के संदी में चिपे एक छोटे से जिऊंपर इनकी दुरुष्टी गई तो इन्होंने निकट जाकर देखा तो गमले और दिवार के संदी में एक छोटा सा जिऊंपर गिर पड़ा था तो उनकी निगाएं उस पर पड़ी तो अगला प्रश्ण है कितने कवे उसे घायल किये थे तो यहाँ पर दो कवे हैं तो इसका भी उत्तर लिखे इतना क्या है इस दस प्रश्ण को आप लिखे एक लेकक प्रश्ण के पांच प्रश्ण और इस पाट के पांच प्रश्ण कूल मिलाकर दस प्रश्ण होते हैं इस दस प्रश्ण को आप लिखे फिर उसके बाद इस पाट के जो शब्दार्थ हैं वह भी लिखे यहाँ था इस गिल्लू इस पाट का फिर लेकक पर्शे में आप 5 प्रश्ण लिख सकते हैं जैसे कि बताया है मादेवी वर्माजी का जन्म, मादेवी वर्माजी के मातापिता का नाम और उनके पुरसकार और मादेवी वर्माजी का निधन कब हुआ और पाट में के पांच प्रशन लिख सकते हैं तो इस पाट के पांच प्रशन धूंड कर पांच प्रशन लिखिए तो यहाँ पर मादेवर्मा जी पहले कवे के बारे में कहा तो विचित्र पक्षी था एक बार आउमानित था तो एक बार सम्मानित था एक बार आती आउमानि हैं फिर जब उन्होंने उस कव्वे को सोच कर कहने लिए कि हमारे बुजुर्ग भी क्या कर सकते ते गरूड के रूप में आ सकते ते या क्वे सक्षी के रूप में आ सकتे थे लेकिन यह पितुर पक्ष undertdir के कवे का जो कंठे यह बहुत करकश है तो यहाँ पर महादेवी वर्मा जी कवे के बारे में क्या कहा फिर जब उन्होंने कवे के बारे में विवेचन कर रहे थे तो उनके जो विचार में एक बांदा आ पड़ी वहाँ थी कि गमले और दिवार के संधी में एक छोटा सा जीव गिर पड़ा था तो महादेवी वर्मा जी उसके निकट जाकर उस छोटे से जीव को उटाकर उसे अपने घर लेका आकर उसे पेंसिलिन का मरहम लगाकर एक घंटे के उपचार के उपरांत उसके मुमें दो तीन बुंदे पानी को टपकाए तो तिसरे दिन मानों ये ऐसा हो गया कि सबी इसे देकर क्या हो गए थे विसमित हो गए थे तो यह था आज का पार तो हम अगली कक्षा में इसके आगे का भाग देखेंगे तो आपका ग्रह कार यह है कि पांच प्रश्न लेखक परचे में के लिखे और जो पांच प्रश्ने वहाँ इस पाट के बीच के जो अप्लाइड कोशन्स आते हैं उसे धूंड कर लिखे विद्यार्तिगळे निमगा मादेव वर्माजोर लेखक परचे एनना कोटेवी इदरोलोग आईद प्रश्ने बरतावू अद बिटस्तल केल बोदू अनरूपता केल बोदू होंदिसी बरेरेली केल बोदू अद नांतर नावेन पाट हेड़ेवी इपाट अप्लाइड कोश सहंगु केल तरोर अधुन्वेन माडर निमस वता येन माडरी अइद प्रश्ने तगद इदर आंसर बरिरी आमिली इदरोग बरोश अब्दार तन बरिरी पाट मुगद नोंतर पाट अन हिंदीनु प्रश्ने बरे किरे याओदू अन्ध अंकत प्रश्ने ट्विस्ट माड इद इस्टेने तंदर निम्दिवति इंद उमर्केती नम् मुंदिन इन अवुद्यती अधरोग मुंदिन पाटा मुंद वरसन धन्यवाद।